आप सभी को हैप्पी जन्माष्टमी। भगवान श्री कृष्ण आपके सारे सपने साकार करें, आप जीवन में ऊंचाइयों को छुएं, आप आगे बढ़ते रहें, सफल होते रहें। इसी कामना के साथ आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज की ये वीडियो काफ़ी ख़ास रहने वाली है और मेरे लिए तो बहुत ही ख़ास दिन है। तो आज मैं इस वीडियो में जो आपको बताने वाला हूँ तो ध्यान से आप सुनें। सबसे पहले जैसा आप जानते हैं कि आज जन्माष्टमी है और आज ही के दिन एक ऐसी चीज़ मेरे साथ हुई है कि एक हमने पिछले कुछ दिनों पहले एक चैनल बनाया था जिसके पचास हज़ार फॉलोअर्स, मतलब अपने आप में सुनने में एक बहुत बड़ा नंबर है और बहुत ही जल्दी पूरा हुआ। ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा टाइम लगा, लेकिन बहुत ही जल्दी पूरा हुआ और पचास हज़ार फॉलोअर्स उसके आज कंप्लीट हुए हैं आज के दिन। तो सबसे पहले आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, पेरेंट्स का धन्यवाद। इसके अलावा इस वीडियो में मैं कुछ ऐसी शख्सियत हैं जिनकी बात करने वाला हूं। जैसा आप जानते हैं कि भगवान श्री कृष्ण जब महाभारत का युद्ध हुआ था तो उन्होंने अर्जुन का साथ दिया था। उन्होंने ये नहीं कि कोई शस्त्र चलाए थे, अस्त्र चलाए थे, लेकिन मोटिवेट किया था। ऐसे ही जो ये पचास हज़ार का कारवां है जहाँ तक आ, हम पहुँचे हैं, तो इसमें भी कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने बहुत सपोर्ट किया। आपको बता दूं, मतलब 2022 में youtube से बहुत कट हो गया था मैं, लेकिन अभी 2024 में बिल्कुल स्टार्टिंग में मैंने स्टार्ट किया और उसके पीछे जो शख्सियत हैं, हालांकि उन्होंने मना किया कि आ, नाम ना लिया जाए, लेकिन आ, मैं जो आप लोगों को बताना चाहता हूँ आप उससे समझ सकते हैं कि आज के समय में भी, क्योंकि उस टाइम क्या था, 2024 में जब मैंने स्टार्ट किया था तो मतलब बहुत थोड़ा youtube के उससे तो बहुत ही अलग हो गया था और काफ़ी परेशान भी था और जो काम था वो भी काफ़ी डाउन जा रहा था। और ऐसे में जो ये शख्सियत हैं, जिसे हम बोलते हैं, मैं सिंपल शब्दों में बोलूँ, इस काम के लिए मैं उनको गुरु का दर्जा दूंगा। जैसे भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को मोटिवेट किया, तो ऐसे ही इन्होंने मुझे मोटिवेट किया और इनकी मोटिवेशन की वजह से देखो जो ये चैनल है जिस पे मैंने वीडियो डाली है, इस पे अभी तक भी फिफ्टी थाउजेंड नहीं हुए, कई सालों से मैं काम कर रहा हूँ। लेकिन इस चैनल पे जिसकी मैं बात कर रहा हूँ जिस पे फिफ्टी थाउजेंड से ज़्यादा फॉलोअर्स हुए हैं और अभी इस टाइम की मैं बात करूँ जिस टाइम वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो पचास हज़ार सौ से ज़्यादा फॉलोअर्स हो चुके हैं। तो इसमें इन शख्सियत ने बहुत मोटिवेट किया। देखो, एक टाइम ऐसा था जो जब मैंने वीडियो स्टार्ट की तो बहुत सारे लोग वो कट गए थे, जो जुड़े हुए थे वो भी कट गए थे, क्योंकि कोई भी इंसान होता है तो थोड़ा तो लालच ज़रूर होता है। मतलब थोड़ा तो लालच किसी को भी होता है। मैं भी अगर बात करूं, कोई चीज़ अगर डूबने लगेगी तो या मतलब कोई काम नहीं हो रहा तो हम किसी को बिना बात तो हमें कोई मतलब नहीं होता किसी से। लेकिन जो ये गुरु हैं जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, मतलब जब मैं बहुत परेशान था तो मोटिवेट किया कि यार तू कर सकता है। उसके बाद मैंने ये काम स्टार्ट किया और उनकी मोटिवेशन बहुत काम आई। और अभी तो देखो ये स्टार्टिंग है, लेकिन उम्मीद है कि अगर ऐसे ही काम करेंगे तो बहुत आगे जाएंगे। मैं तो नाम लेना चाह रहा था, लेकिन जो उन्होंने मना किया कि आ, नाम ना लें। तो जो ऐसे मोटिवेटर हैं जो बिना लालच के, क्योंकि लालच हर इंसान को थोड़ा तो लालच होता है, बिना लालच के, बिना किसी स्वार्थ के मोटिवेट किया और उस मोटिवेशन ने काम किया, उस मोटिवेशन ने काम किया और इसी वजह से आज मैं कुछ कर पा रहा हूँ, दोबारा से स्टार्ट हुआ हूँ, दोबारा से खड़ा हुआ हूँ काम करने के लिए। और फिफ्टी थाउजेंड अपने आप में, मैं मतलब टोटली बोलूँ तो मैं इनको डेडिकेट करता हूँ ये। और आ, मतलब मेरे पास लिटरली मैं बताऊँ तो मेरे पास शब्द नहीं है। आ, मतलब एक ऐसा पल है जहाँ पे इंसान थोड़ा सा भावुक हो जाता है कि आ, मतलब बोलते नहीं है कि भगवान श्री कृष्ण से बड़ा कोई मोटिवेटर नहीं है। तो मुझे लगता है कि भगवान श्री कृष्ण ने इन्हें मुझे मोटिवेट करने के लिए भेजा और इनकी ही वजह से आज इतना बड़ा जो अचीवमेंट मिला है। हालांकि ये तो स्टार्टिंग है, लेकिन बहुत ही जल्दी इतना कुछ होना, मतलब 2024 की स्टार्टिंग में ही लगभग, स्टार्टिंग में तो बहुत ज़्यादा फॉलोअर्स भी नहीं हुए थे, लेकिन एकदम बहुत स्पीड से चीज़ें हो रही हैं। और मुझे लगता है कि जल्दी ही जो एक लाख जो फॉलोअर्स होते हैं वो भी बहुत जल्दी हो जाएंगे। हालांकि देखो, मेहनत तो पहले भी की थी, लेकिन एक मोटिवेशन होती है, एक विश्वास होता है, एक उम्मीद होती है, तो इन्होंने बहुत मोटिवेट किया। और मतलब मेरे पास लिटरली बताऊं, I don't have words कि मैं आ, मतलब कैसे thank you बोलूं। जितना कुछ कहा जाए इतना कम है।
तो कई बार ऐसा होता था कि वीडियो बनाने का मन भी नहीं होता था, लेकिन जो हमारे गुरुजी हैं बोलते थे कि नहीं वीडियो ज़रूर बनानी है। और इतना मोटिवेट करना, जैसे रियल बताऊं, प्रदीप कौशिक सर थे तो वो भी ऐसे मोटिवेट, आज भी बात होती है तो मतलब ऐसे गाइड करते हैं। लेकिन जैसा मैं अभी देख रहा हूँ कि उस पर नज़र रखना कि हाँ इतने फॉलोअर्स हुए हैं, इतना कुछ चल रहा है, आप काम कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, उस चीज़ों पे नज़र रखना और उस सफलता पे खुश होना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। स्वार्थ जहाँ होता है वहाँ चीज़ें मैं मानता हूँ कि हो जाती हैं, और कई बार डांट भी देते थे, <laughs> डांट भी लगा देते, गुस्सा भी हो जाते, लड़ते भी। हाँ, तो मतलब ऐसे गुरु आ, मिलना, सबसे बड़ी बात है कि कोई पब्लिसिटी नहीं चाहिए। ऐसा नहीं, बहुत सारे लोग हैं गाइड कर रहे हैं तो वो चाहते हैं कि उनका नाम लिया जाए, लेकिन बिना किसी स्वार्थ के मैंने तो बहुत रिक्वेस्ट भी की कि मैं नाम बोलता हूँ एक बार, उन्होंने कहा नहीं नाम नहीं लेना, बस आप आगे बढ़ो, यही हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। सोशल मीडिया से बहुत दूर रहते हैं वो गुरुजी, तो मतलब बहुत अच्छा लगा। मैं आ, मतलब किन शब्दों में शुक्रिया अदा करूं, क्योंकि एक आ, डूबते इंसान को इस मुकाम तक लेके आना, और मतलब मैं सच बताऊं, मैंने बिल्कुल नहीं सोचा था कि मतलब यहाँ पचास हज़ार तक पहुंचूंगा, लेकिन thank you, और आप ऐसे ही मोटिवेट करते रहें। मानता हूं कि आज आप सर बहुत व्यस्त हैं, लेकिन जब भी टाइम मिले तो मोटिवेट करते रहें, और आपकी मोटिवेशन को मैं बेकार नहीं जाने दूंगा। ये मेरा आपसे वादा है कि मेहनत करता रहूँगा और आपको बहुत प्राउड फील कराऊँगा, और एक टाइम आने पे आपका नाम नहीं लूँगा, <laughs> सबके सामने आपको लेके आऊँगा कि हाँ ये हैं जिन्होंने इतना सपोर्ट किया, तो और सम्मानित करूँगा आपको। तो thank you sir, बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमेशा खुश रहें। Thank you.